तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे जो है रिस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन का इशू आ चुका है। यहाँ पे आपको एक एरो वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, हम सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मोनेटाइजेशन इशू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे अनओरिजिनल कंटेंट का। तो कुछ इस तरह का इशू यदि आपके भी फेसबुक पेज पे या प्रोफाइल पे आया है तो इस वीडियो को आपको अंत तक देखना है। इस वीडियो में हम इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि कैसे आप इसको सोल्यूशन ले सकते हैं और कैसे इस पॉलिसी को मतलब मोनेटाइजेशन पॉलिसी को और यहाँ पे जो अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आया है इसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है और यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना है और ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो ये मोनेटाइजेशन इशू और अनओरिजिनल कंटेंट का इशू देख रहे हैं ना, ये बहुत से पेज पे और प्रोफाइल पे आया है, लेकिन बहुत से लोग को पता नहीं चलता है। तो सबसे पहले आप इसको कहाँ से चेक कर सकते हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल पे आ जाना है। यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आ जाना है, then यहाँ पे क्लिक कर लेना अपने प्रोफाइल पे। उसके बाद आपको सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा ना तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं दिखेगा। यहाँ पे देख सकते हैं जो भी है, यहाँ पे स्टार का ऑप्शन है, एड्स ऑन रील्स का ऑप्शन है, बोनस का ऑप्शन है, इन स्ट्रीम एड्स का ऑप्शन है। तो यहाँ पे कोई भी इशू नहीं आया है और यहाँ पे आपको वो इशू दिखाई भी नहीं देगा। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर में आपको प्रोफाइल रिकमेंडेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक प्रोफाइल रिकमेंडेशन का ऑप्शन बना हुआ है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको प्रोफाइल स्टेटस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए ये जो है रिस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन, ये बहुत से लोगों के प्रोफाइल पे आया है, बहुत से लोगों के पेज पे भी आया है। तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं। Then उसके बाद रिस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे जो है दो इशू है, यहाँ पे एक मोनेटाइजेशन इशू और उसके बाद अनओरिजिनल कंटेंट। तो देखिए यहाँ पे जो मोनेटाइजेशन इशू लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है you may be at risk for monetization restriction, see our partner monetization policy for more details. मतलब हमारा जो प्रोफाइल है वो मोनेटाइजेशन के लिए रिस्ट्रिक्टेड हो सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो है मोनेटाइजेशन इशू आया नहीं है, यहाँ पे दिया गया है be at risk for monetization restriction, मतलब वो मोनेटाइजेशन का जो रिस्ट्रिक्शन है वो आ सकता है, अभी आया नहीं है। और यहाँ पे जो है आपको पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी का जो नियम है वो देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे ये इसलिए दिया गया है ताकि यहाँ पे हमको अलर्ट किया गया है जो आपके प्रोफाइल पे जो है मोनेटाइजेशन का प्रॉब्लम आ सकता है। पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी का जो नियम है वो आप एक बार चेक कर लीजिए। उसके बाद नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं अनओरिजिनल कंटेंट का भी इशू आया, तो हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अनओरिजिनल कंटेंट, मतलब अनओरिजिनल कंटेंट का इशू भी हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे आया। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है Sonu Kumar shared content that our technology detected was unoriginal और proposed from other sources with limited added value. यहाँ पे देख सकते हैं ये कुछ लिखा हुआ है इस तरह का, मतलब हमने अपने फेसबुक प्रोफाइल पे जो रील्स पोस्ट किया है, जो वीडियोस पोस्ट किया है, वो कहीं और से डाउनलोड करके यहाँ पे दिया गया है, मतलब हमने यहाँ पे पोस्ट किया है तो वो यहाँ पे लिखा हुआ है। जो आप किसी और जैसे कि Instagram हो गया या कोई अदर ऐप्स होता है जिसपे शॉर्ट्स रील्स वगैरह चलते रहते हैं, यूट्यूब हो गया, वहां से डाउनलोड करके ना आप फेसबुक पे नहीं डाल सकते हैं, नहीं तो आपके भी फेसबुक प्रोफाइल पे या पेज पे Unoriginal content का ऑप्शन आ जाएगा, मतलब अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं how this effect you, मतलब ये किस तरह से आपके फेसबुक प्रोफाइल को इफेक्ट करेगा। तो other monetization tools not have access to additional monetization tools, मतलब आप फेसबुक पे जो रील्स डालते हो, जो वीडियोस डालते हो, वो कहीं INSTAGRAM से या यूट्यूब से या और किसी अदर ऐप से आप रील्स उठा के फेसबुक पे पोस्ट नहीं कर सकते। यदि आप ऐसा करते हो ना तो आपके फेसबुक पे मोनेटाइजेशन इशू आ जाएगा, अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आ जाएगा और आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को मोनेटाइज नहीं कर पाओगे और आप फेसबुक से एक रुपया भी अर्न नहीं कर सकते हो। तो यदि आपके फेसबुक प्रोफाइल पे या पेज पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आया है, मतलब कुछ इस तरह का जो पॉलिसी इशू आया है, तो आपको इस वीडियो को देखना है, इसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो उससे पहले यहाँ पे देख सकते हो हमारे फेसबुक पे जो ये प्रॉब्लम आया है, तो यहाँ पे दिया गया जो हमने कहीं और से वीडियो डाउनलोड करके अपने फेसबुक प्रोफाइल पे अपलोड किया, इसीलिए कुछ इस तरह का ऑप्शन आया है। तो सबसे पहले हम अपने फेसबुक प्रोफाइल पे चले जाते हैं। फेसबुक प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ से हम चेक कर लेते हैं जो हमने कौन कौन से वीडियोज यहाँ पे पोस्ट किए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको वीडियोज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो हम सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमने अभी तक सिर्फ एक ही वीडियो यहाँ पे पोस्ट किया है जो कि शायद INSTAGRAM का वीडियो है। उसके बाद मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा रील्स है जो कि हमने INSTAGRAM से डाउनलोड करके यहाँ पे पोस्ट किया। जैसे देख सकते हैं ये सभी रील्स हमने INSTAGRAM से डाउनलोड किया है और यहाँ पे देखिए व्यूज भी अच्छा खासा चला गया। जैसे यहाँ देख सकते हैं ये खान सर जी वाला वीडियो है तो इस पर भी 2000 व्यू गया है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा एक वीडियो, उस पर भी 2000 व्यू गया है। तो इसीलिए हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे जो है अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आ चुका है, मोनेटाइजेशन इशू आ चुका है। तो सबसे पहले आपको करना यह है जो यहाँ पे जितना भी वीडियोस है ना, इस सभी को डिलीट कर लेना है। रिव्यू में भेजने से पहले इस सभी वीडियोस को आपको डिलीट कर लेना है। यहाँ पे आप वीडियोस वाले ऑप्शन पे जाएगा तो यहाँ भी जो भी वीडियोस है आप इस सभी को डिलीट कर लेना है। Then delete करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने प्रोफाइल पे आना है। Then यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा थ्री लाइन वाला, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करिएगा और हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सिंपली हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सपोर्ट इनबॉक्स का, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। सपोर्ट इनबॉक्स वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिपोर्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें यहाँ पे रिपोर्ट अबाउट अदर्स का ऑप्शन है और सेकंड में जो your alerts का ऑप्शन है ना, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करके आपको चेक कर लेना है जो आप कोई और वीडियोस डाले उस पर कोई कॉपीराइट वगैरह तो नहीं आया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे किसी तरह का वायलेंस नहीं है, देख सकते हैं नो वायलेंस यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये आपको चेक कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ कोई भी वायलेंस नहीं है, फिर भी हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे मोनेटाइजेशन इशू आ चुका है। तो अब हम उसको बता दें जो आप ठीक कैसे कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको सभी वीडियोस डिलीट कर लेने हैं, जो भी वीडियोस आप कॉपी पेस्ट करके मतलब INSTAGRAM से अपलोड किए हो, मतलब कि INSTAGRAM से डाउनलोड करके अपलोड किए हो, यूट्यूब से डाउनलोड करके अपलोड किए हो, या किसी भी अदर ऐप से आप रील्स को डाउनलोड करके यहाँ पे फेसबुक पे अपलोड किए, उस सभी रील्स को और वीडियोस को आपको डिलीट कर लेना है। Then delete करने के बाद आपको अपने फेसबुक प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then आपको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल कर लेना है और अपने प्रोफाइल रिकमेंडेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद Profile status, then restricted monetization वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसको आपको क्या करना है, एक आपको स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लेना है। Then इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद अनओरिजिनल कंटेंट वाले इशू पे क्लिक कर लेना है। Then इसका भी आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। इस दोनों का स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको अपने फेसबुक के प्रोफाइल पे चले जाना है। तो दोस्तों अपने फेसबुक प्रोफाइल पे आ चुके हैं। Then यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे में देख सकते हैं आपके फेसबुक प्रोफाइल का जो लिंक है ना वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इसको आपको क्या करना है, यहाँ से कॉपी कर लेना है। Then इतना करने के बाद फिर से आपको एक बार अपने फेसबुक प्रोफाइल पे आ जाना है। Then यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट का जो ऑप्शन आप यहाँ पे देख रहे हैं, सिंपली आपको हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम। तो दोस्तों अब हमारे फेसबुक पेज पे या प्रोफाइल पे जो प्रॉब्लम आया है ना उसको हम रिपोर्ट करेंगे। तो दोस्तों ये बहुत से लोग बताते हैं जो इस तरह से आप रिपोर्ट करिएगा तो आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, लेकिन बहुत से लोग जो बताते हैं ना उसमें नहीं ठीक होता है। तो उसका पहला प्रॉब्लम होता है जो जब आप फेसबुक को रिपोर्ट करते हैं ना तो उसमें आप वहां पे एक लिखने वाला ऑप्शन होता है डिस्क्राइब the issue, तो उस इशू को आपको ठीक से लिखना पड़ेगा, क्योंकि आप कुछ भी उसमें लिख दीजिएगा तो आपका जो रिक्वेस्ट है ना वो एक्सेप्ट नहीं होगा, रिक्वेस्ट फेल्ड हो जाएगा, तो इसीलिए ठीक नहीं होता है। तो सबसे पहले हम आपको ये तरीका बताने वाले हैं जो उसमें आपको लिखना क्या है और किस तरह से लिखना है। तो आप रिपोर्ट करिएगा ना तो उसका ज़्यादा इफेक्ट करेगा, क्योंकि जब आप उसमें कुछ लिखिएगा, अपने प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करिएगा तो उसको फेसबुक चेक करता है जो ये बंदा लिखा क्या है, मतलब किस तरह से लिखा है। तो उसका पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ जो उसमें आपको लिखना क्या है। और साथ ही साथ दोस्तों इस सभी से पहले आपको क्या करना है, जब आप ये रिक्वेस्ट भेजिएगा ना फेसबुक को रिपोर्ट करिएगा, उससे पहले आपको कम से कम दो से तीन लाइव कर लेने हैं और उस लाइव को जो है अपने फेसबुक प्रोफाइल पे अपलोड कर देना है। लाइव को अपलोड करने के बाद ही आपको जो है रिपोर्ट करना है। तो सबसे पहले यदि आप कहीं से वीडियोस वहां पे अपलोड किया, मतलब Instagram, यूट्यूब या किसी अदर ऐप से डाउनलोड करके अपने फेसबुक प्रोफाइल पे वीडियो अपलोड किया, तो सबसे पहले आपको उसको जो है डिलीट कर लेना है। Then दूसरा स्टेप आपको करना यह है जो आपको कम से कम तीन से चार लाइव करना है, उस लाइव को आपको अपलोड कर देना है। Then upload करने के बाद आपको जो है फेसबुक को रिपोर्ट करना है। तो उसके लिए आपको रिपोर्ट और प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद continue to report a problem वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं क्रिएटिंग रिपोर्ट, यहाँ पे देखिए रिपोर्ट अबाउट अब्यूज और spam should not be submitted here, तो इस सबको आपको नहीं पढ़ना है। यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन आ जाएगा don't include report और इंक्लूड रिपोर्ट, तो आपको don't include वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है जो आपका फेसबुक का पेज है या प्रोफाइल है। तो यदि आपका पेज है तो यहाँ से आपको पेज वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। यदि आपका फेसबुक का प्रोफाइल है तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको प्रोफाइल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस स्क्रीनशॉट को हटा देना है और यहाँ पे आपको जो अभी हमने दो स्क्रीनशॉट लिया उस दोनों स्क्रीनशॉट को यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। तो, तो दोस्तों दोनों स्क्रीनशॉट को अपलोड कर देना है। जैसे कि ये देख सकते हैं हमने यहाँ दोनों स्क्रीनशॉट को अपलोड कर दिया है। यदि आपके प्रोफाइल पे या पेज पे कोई और भी इशू है तो उसको आपको यहाँ से तीसरा स्क्रीनशॉट भी आप अपलोड कर सकते हैं। Then इतना करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको डिस्क्राइब द इशू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको लिखना है किस तरह से या क्या चीज़ लिखना है, ये ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि यहाँ जो आप लिखिएगा ना अपने प्रॉब्लम को उसी को फेसबुक चेक करता है। Then उसके बाद ही आपको फेसबुक के पेज या प्रोफाइल जो भी आपका उसको चेक करेगा। तो चलिए यहाँ पे हम आपको बता देते हैं यहाँ पे आपको किस तरह से क्या चीज़ लिखना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने कुछ इस तरह से लिखा हुआ है। तो चलिए हम आपको पढ़ के बता देते हैं जो हमने यहाँ पे क्या चीज़ लिखा हुआ है, पढ़ के आपको समझा के भी बता देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने लिखा है hello Facebook team, I upload my own videos on my Facebook profile. मतलब कि हम अपना ओरिजिनल वीडियो फेसबुक प्रोफाइल पे अपलोड करते हैं। I also follow all the monetization rules on Facebook and regularly upload videos along with live. मतलब कि हम फेसबुक के सभी कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी या जो भी अदर मोनेटाइजेशन पॉलिसी हम सबको फॉलो करते हैं। साथ ही साथ फेसबुक पे जो है रेगुलरली वीडियोज अपलोड करते हैं, वो भी लाइव के साथ, मतलब कुछ वीडियोज भी अपलोड करते हैं, उसके बाद हम रेगुलर लाइव भी करते हैं। तो उस चीज़ को हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके आगे हमने लिखा है but still restricted monetization and unoriginal content monetization issue has come on my Facebook profile. लेकिन इसके बाद भी हमारे फेसबुक प्रोफाइल पे अनओरिजिनल कंटेंट और मोनेटाइजेशन इशू आ चुका है। So please resolve my issue as soon as possible. तो कृपया करके आप हमारे जो ये प्रॉब्लम आया है हमारे फेसबुक पेज पे या प्रोफाइल पे उसको आप जल्द से जल्द सॉल्व कर दिए। तो दोस्तों आपको इसमें एक चीज़ ध्यान देना है, जो यहाँ पे हमने जो प्रोफाइल लिखा है तो यदि आपको पेज है तो आपको प्रोफाइल को काट के पेज कर लेना है, ये चीज़ आपको ध्यान में देना है। और साथ ही साथ यदि आपको लगता है जो इसमें कुछ और भी हम ऐड कर सकते हैं अपने प्रॉब्लम को तो वो भी आपको यहाँ से ऐड कर देना है। Then इतना करने के बाद आपको यहाँ पे फेसबुक पेज या प्रोफाइल जो चीज़ भी है आपका उसका लिंक आपको यहाँ पे लगा देना है। तो दोस्तों हमने आपको यहाँ पे लिख के इसलिए समझाया क्योंकि वहाँ पे अगर हम इसको लिखेंगे तो वो आपको नहीं दिखाई देगा। तो चलिए हम वहाँ पे इस सभी को लिख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो लिखा था उसको यहाँ पे भी लिख दिया है और यहाँ पे देख सकते हैं फेसबुक प्रोफाइल का लिंक भी हमने यहाँ पे लगा दिया है। Then ये सभी लिखने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि हम ये सभी लिखे हैं सेम टू सेम आपको लिखना है इसी तरह से अपने प्रॉब्लम को आपको डिस्क्राइब करके बताना है, तभी आपका प्रॉब्लम जो है वो ठीक होगा। और साथ ही साथ आपको लाइव पे भी ध्यान देना है, आपको लाइव भी करते रहना है। इतना करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको एरो का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारा जो रिक्वेस्ट है ना वो फेसबुक को सबमिट हो चुका है। अब क्या होगा, फेसबुक उसको रीड करेगा, उसके बाद हमारे पेज को या प्रोफाइल को चेक करेगा। Then अगर हमारा प्रोफाइल जो है एलिजिबल होगा मोनेटाइजेशन के लिए, हमने कोई सा भी गलती नहीं किया होगा, तो हमारे प्रोफाइल पे जो भी रिस्ट्रिक्शन है मोनेटाइजेशन से संबंधित या जो भी इशू है उस सभी को हटा दिया जाएगा। और इस सभी प्रोसेस में हो सकता है आपको पाँच दिन लगे, दस दिन लगे या एक मंथ भी लग सकता है। हो सकता है किसी प्रोफाइल पे पाँच दिन में ही ठीक हो जाता है तो किसी में एक महीना भी लग सकता है। बस आपको क्या करना है, ये करने के बाद मतलब रिपोर्ट करने के बाद आपको रेगुलरली अपना वीडियो डालना है। आप कहीं पे ब्लॉग शूट करके ही डालिए या कुछ भी करके सिर्फ अपना वीडियो डालना है और साथ ही साथ आपको लाइव करते रहना है, एक दो लाइव आपको करना है, जिससे कि आपको फेसबुक को पता चलेगा जो ये पर्सन जो है अच्छा वीडियो डालता है, अपना वीडियो डालता है, कॉपी पेस्ट वगैरह वाला वीडियो नहीं डालता है। कॉपी पेस्ट रिलेटेड वीडियो भी आप डाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए अलग नियम है, तो वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में सिर्फ हम आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बता, बारे में बताए हैं। तो यदि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो आप वीडियो पे कमेंट करके बता दीजिएगा, यदि नहीं सॉल्व होता है तो भी आप वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं, या हमारे Instagram आईडी का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, साथ ही साथ ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड मतलब फेसबुक से रिलेटेड और भी वीडियोस हमारे चैनल पे आते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।